नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 9 june 2021। आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी बुधदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज बुधवार है, ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष की आज चतुर्दशी तिथि है, जो दोपहर में एक बजकर के सत्तावन मिनट तक है और इसके पश्चात अमावस्या है। कृत्तिका नक्षत्र है प्रातःकाल आठ बजकर के चवालीस मिनट तक, इसके पश्चात रोहिणी नक्षत्र है। सुकर्मा योग शकुनीकरण है। बात हो गई panchang की। चंद्रमा आज वृषभ राशि में रहेंगे और राहुकाल का समय दोपहर बारह बजे से दोपहर एक बजकर के तीस मिनट तक का होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य राहुकाल में प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज पूरे दिन सर्वार्थ सिद्धि योग है। कोई भी कार्य प्रारंभ करना हो किया जा सकता है सर्वार्थ सिद्धि योग में। कामना अनंत है और कहते हैं कि कामनाएं तो किसी की भी पूर्ण नहीं होती। जन्म कुंडली का वो कौन सा भाव है जो आपकी कामनाओं को प्रदर्शित करता है? क्या आपकी कामनाएं पूर्ण होंगी? ये जाना जा सकता है जन्म कुंडली के माध्यम से। आज दिव्य महाप्रयोग में इसी विषय की चर्चा होगी। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। आज चतुर्ग्रही योग बना है वृषभ राशि में। चंद्रमा, राहु, सूर्य और बुध ये चार ग्रह युति बनाकर वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं। शुक्र मिथुन राशि में, तो वहीं मंगल कर्क राशि में। केतु का संचरण वृश्चिक राशि में जारी है। शनिदेव मकर राशि में संचरण कर रहे हैं और देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं। तो गोचर कुंडली में आज गजकेसरी योग का निर्माण हुआ है, चतुर्ग्रही योग का भी निर्माण है। हालांकि ये चंद्रमा प्रातःकाल आठ बजकर के चवालीस मिनट तक कृत्तिका नक्षत्र में, फिर इसके पश्चात आज पूरे दिन खुद के नक्षत्र में संचरण करेंगे।
तो बाकी की ग्रह स्थितियां आपको किस प्रकार से प्रभावित करने वाली हैं। सौम्य दिन है बुधवार, आज का दिन। बाकी की ये ग्रह स्थितियां चंद्रमा के नक्षत्र में, खुद चंद्रमा अपने ही नक्षत्र में जब संचरण करेंगे तो किस तरह की स्थिति बनेगी। जितने भी सौम्य काम हैं, किसी से बातचीत करना है, मीठी बातचीत, मीटिंग इत्यादि, किसी पर दबाव नहीं बनाना, प्रेम से कार्य जो हो सके वो सभी कार्यों को करने के लिए आज का दिन बढ़िया बनेगा। तो बाकी की ग्रह स्थितियां आपको किस प्रकार से प्रभावित करेंगी और आज क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। प्रिय दर्शकों, प्रत्येक मंगलवार रात्रि आठ बजकर के दस मिनट पर मैं इसी चैनल पर लाइव रहता हूं आपकी जन्म कुंडली का अध्ययन करने के लिए। ये कार्यक्रम पूरी तरह से निःशुल्क होता है। यदि आपको अपनी जन्म कुंडली से संबंधित कोई प्रश्न, कोई जिज्ञासा जिसकी आपको जानकारी चाहिए, आप इस कार्यक्रम में लाइव जुड़ सकते हैं और कमेंट के माध्यम से अपने प्रश्न मुझ तक पहुंचा सकते हैं। ये कार्यक्रम पूरी तरह से निःशुल्क होता है। सो अगर आप अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन कराना चाहते हैं तो रात्रि आठ बजकर के दस मिनट पर उपस्थित रहिएगा। कामना, जन्म कुंडली के चौथे भाव से कामनाओं का विचार होता है। अब आप ये पूछना चाहेंगे क्यों? क्योंकि कालपुरुष की कुंडली में हृदय यही चतुर्थ भाव है और कामना कहाँ होती? कहते हैं दिली इच्छा है, दिल में, हृदय में। यहीं पर चंद्रमा की राशि होती है कर्क राशि, जो कि मन के कारक हैं। तो दिल में कोई इच्छा होती है वो मन तक पहुंचे और फिर आपके मन में जब जैसे ही कोई कामना उत्पन्न होती है आप उसके लिए सतत प्रयत्नशील हो जाते हैं। अर्थात अगर जन्म कुंडली का चौथा भाव मजबूत है, जन्म कुंडली में चतुर्थेश अच्छी स्थिति में बैठे हुए हैं, तो इसमें कहीं दो मत नहीं कि जातक की कामना अवश्य पूर्ण होगी। अब ये अलग बात है कि आपकी कामना है कैसी। अगर आप अपने पुरुषार्थ के अनुरूप ही कामना कर, कर रहे हैं तो निसंदेह चतुर्थ भाव के मजबूत होने से, चतुर्थेश के मजबूत होने से, चंद्रमा के मजबूत होने से वो अवश्य ही पूर्ण होने वाला है। वहीं आपकी जन्म कुंडली में चौथा भाव पीड़ित है, जैसे पाप कर्तरी योग लगा हुआ है, इस भाव के स्वामी पीड़ित अवस्था में छठवें, आठवें, बारहवें में जाकर के बैठे हैं, तो निसंदेह कामनाओं की पूर्ति में बाधा, विघ्न और परेशानी उत्पन्न होती है। तो आप देखिए आपकी जन्म कुंडली में चौथा भाव किस तरह की स्थिति में है। प्रिय दर्शकों, अब इस भाव पर ग्रहों की दृष्टि, इस भाव की स्थिति और इस भाव के स्वामी की स्थिति एक बृहद चर्चा का यह विषय है। लग्न की चर्चा जो प्रारंभ हुई है, निसंदेह एक ऐसा समय आएगा जब चौथे भाव की चर्चा भी हम Prachya Jyotish Vigyan के मंच पर अवश्य करेंगे। तो तब तक के लिए आप इंतजार करिए और आज अपनी जन्म कुंडली को तब तक के लिए आप देखिए क्या आपकी कामना पूर्ण होने वाली है। चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से द्वितीय भाव में है। देखा जाए तो आज बुधवार का दिन और चंद्रमा आपकी राशि से द्वितीय भाव में चतुर्ग्रही योग, गजकेसरी योग बन रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा खुद के नक्षत्र में होंगे प्रातःकाल आठ बजकर के चवालीस मिनट के पश्चात। तो सौम्य दिन और सौम्य चंद्रमा खुद के नक्षत्र में तो कहना ही नहीं, यानी वाणी से रिलेटेड जितने भी काम हैं उन्हें करना होगा। जीवन में जो भी महत्वपूर्ण कार्य हैं, जो भी महत्वपूर्ण बदलाव हैं, उन्हें पूर्ण आप करने के लिए सतत प्रयत्नशील होइए। यात्रा करने की सोच रहे हैं, कर सकते हैं। नौकरी पेशा लोगों की बात करूं तो कार्यस्थल पर सब कुछ अच्छा रहने वाला है। आपके कार्यक्षेत्र से संबंधित कोई अच्छी खबर मिलेगी और आप अपनी वाणी के प्रभाव से चाहें तो लोगों का दिल जीत सकते हैं। किसी भी तरह की मीटिंग के लिए, इंटरव्यू के लिए आज का दिन सर्वश्रेष्ठ है। व्यापारियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है। आज अपने व्यापारिक प्रतिद्वंदियों से कहीं बेहतर व्यापार करेंगे और किसी से आपसे किसी को कोई शिकायत भी नहीं होगी। झूठ नहीं बोलना चाहिए आज। ग्रह स्थिति इतनी अच्छी है, इसका लाभ उठाइए। तो वहीं प्यार का इजहार करने के लिए आज का दिन बढ़िया है। प्रेमी से मन की बात कह सकते हैं। दाम्पत्य जीवन सुखद है। अगर दाम्पत्य जीवन में कोई परेशानी है, कोई गलतफहमी उत्पन्न हो गई, उसे दूर करने का प्रयत्न करिए। विद्यार्थियों के लिए भी बहुत बढ़िया है दिन। आज सावधानी दो तीन बातों की रखनी है। एक तो झूठ नहीं बोलना, दूसरा मद्यपान इत्यादि से दूरी बनाकर के रखिएगा और वाहन चलाते समय बेहद सतर्क रहिएगा, दुर्घटना की संभावना है। आज सूर्य भगवान को अवश्य ही प्रातःकाल अर्घ्य दीजिए। ओम ब्रह्म स्वरूपिणे श्री सूर्य नारायणाय नमः ये मंत्र बोलकर। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश इत्यादि करते हैं तो अवश्य करिए। और वृषभ की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर ही, ये चंद्रमा प्रातःकाल आठ बजकर के चवालीस मिनट तक कृत्तिका में, इसके पश्चात खुद के नक्षत्र में होंगे।
बुधवार का दिन और चंद्रमा का आपकी राशि पर होना बहुत बढ़िया है दिन। दिमाग में कोई ना कोई योजना आज चलती रहेगी, कोई ना कोई व्यापारिक योजना चलती रहेगी, कोई बड़ा फैसला करने वाले हैं तो कर सकते हैं। दिन चूंकि फायदेमंद है सो काम बनेगा। पैसों के मामले में भी आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। यात्रा सावधान और सतर्क होकर के कर सकते हैं। कार्यक्षेत्र में उच्चाधिकारियों का जहां सहयोग मिलेगा, वहीं शेयर मार्केट में नुकसान तब होगा जब आप जल्दबाजी में, हड़बड़ी में कोई फैसला ले लें। व्यापारियों को कुछ नया करना अवश्य चाहिए, क्योंकि व्यापार में आज सफलता प्रदायक है दिन। बहसबाजी से दूर रहना है, सोच समझ करके बोलना है। प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया दिख रहा है। जीवन साथी की भावनाओं को जरा समझिए तो घर का माहौल भी बढ़िया होगा। जीवन साथी से हर हाल में सामंजस्य बनाइए और विद्यार्थी एक्स्ट्रा मेहनत करने के लिए तैयार रहिए। पढ़ाई के लिए दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। तो बात अगर आपके वहीं स्वास्थ्य की कर ली जाए तो स्वास्थ्य को लेकर के जरा सावधान रहना होगा। आज स्वास्थ्य में परेशानी है। ये दंतजन्य रोग यानी दांत से संबंधित परेशानी, तो वहीं आज आपको कफजन्य रोगों की शिकायत भी हो सकती है। अगर आपको अस्थमा इत्यादि का अटैक आता है तो ये परेशानी आज विशेष रूप से हो सकती है, सावधान रहिएगा। आज हर तरह के स्वास्थ्यजन्य परेशानी से बचने के लिए भोलेनाथ के ऊपर जल चढ़ाइए, ठीक रहेगा सब कुछ। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज कत्थई है। मिथुन की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज व्यय भाव में है और सौम्य दिन, बुधवार का दिन, चंद्रमा खुद के नक्षत्र में आठ बजकर के चवालीस मिनट के पश्चात ये खुद के नक्षत्र में होकर के आज आपके दिन को वैसे तो महत्वपूर्ण बना रहे हैं, लेकिन कुछ सावधानियों के साथ ही आज के दिन का आप लाभ उठा सकते हैं। जैसे कोई महत्वपूर्ण कार्य आज अगर शुरू करना चाहते हैं तो ना करिए। जो पीछे के छूटे हुए कार्य हैं उन्हें पूर्ण करने का आपको प्रयत्न करिए, करना चाहिए। किसी को उधार मत दीजिए, कोई गैर कानूनी काम मत करिए, वाणी पर नियंत्रण रखिए, क्रोध करने से बचिए, झूठ मत बोलिए। ये कुछ सामान्य सी बातें हैं, इन्हें आप ध्यान में रख करके कोशिश करना प्रारंभ करिए, दिन अच्छा होगा। परिवार के साथ समय व्यतीत करना आज आपके लिए कहीं ज्यादा अच्छा दिखाई पड़ रहा है। वहीं परिवार के लिए खरीदारी इत्यादि करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। नौकरी पेशा लोगों को कार्यस्थल पर दिन थोड़ा बोझिल सा प्रतीत होगा, लेकिन आपको सावधान रहना होगा। उच्चाधिकारियों की बात को काटिएगा मत और यात्रा से बचना ही आपके लिए बढ़िया है। हालांकि यात्रा लाभदायी सिद्ध होगी, परंतु यात्रा में जोखिम बहुत है, नुकसान कुछ ज्यादा हो सकता है, इसीलिए कुछ सामान्य फायदे के लिए कुछ नुकसान 50-50 जहां चांस हो वहां निर्णय वही लेना चाहिए जो सुरक्षित हो। सावधानी में ही भलाई है। खर्च पर नियंत्रण रखिए और किसी के साथ जोर जबरदस्ती आज नहीं करना। प्यार का इजहार करने के लिए दिन ठीक नहीं है, परंतु प्रेम संबंध में अगर कोई मतभेद, तनाव, गलतफहमी उत्पन्न हो गई है वो दूर हो जाएगी।
विवाह का प्रस्ताव मिल सकता है, इस पर आप विचार करिए। और विद्यार्थियों की बात करूं तो अच्छा रहने वाला है दिन, विशेषकर वो सभी विद्यार्थी जो किसी भी तरह के प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, जो सभी विद्यार्थी जो स्वदेश से बाहर रह करके शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, उनके लिए बढ़िया है दिन। स्वास्थ्य में वैसे कोई विशेष परेशानी तो नहीं है, लेकिन सावधानी तब भी आवश्यक है। आज हनुमान जी के मंदिर में जाकर के उनका दर्शन करिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश ना करें। कर्क की बात कर ली जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके लाभ भाव में है और बुधवार का दिन सौम्य दिन, चंद्रमा लाभ भाव में, चतुर्ग्रही योग का आपको लाभ, गजकेसरी योग का भी आपको लाभ मिल रहा है। सो कार्यक्षेत्र हो या आपका निजी जीवन, आप हर मामले में सफल दिखाई पड़ रहे हैं। जहां लाभ के योग बन रहे हैं वहीं उलझे हुए मामले भी सुलझते दिखाई पड़ रहे हैं। आज जितना हो सके शांतचित्त होकर के केवल चिंतन करिए, आपकी समस्या का समाधान आपके हाथ में है। और किसी भी मामले में जहां मन कह रहा हो कि ये काम करना ठीक नहीं है, वो काम छोड़ दीजिए। नौकरी पेशा लोगों की बात करूं तो कार्यस्थल पर आज काम थोड़ा ज्यादा रहेगा, लेकिन जो भी आपके साथ के लोग हैं, जो आपके अधीनस्थ हैं, वो पूरी तरह से आपके लिए सहयोगी होंगे। धन आगमन के रास्ते बन रहे हैं, एक्स्ट्रा इनकम जुटाने के प्रयत्न में अगर आप लगे हैं तो काम बनेगा। व्यापारियों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। कर्क राशि के वो सभी जातक, जो भी आपकी भावनाएं हैं, जो भी आपकी इच्छाएं हैं, उन्हें दबाने की आवश्यकता नहीं। गलत न हो तो अपनी इच्छाओं को पूर्ण करने के लिए प्रयत्नशील होइए। प्रेमी के साथ संबंध मधुर बनाने की आपको कोशिश करनी चाहिए। प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया है, प्रेम संबंध में मजबूती आएगी। और विद्यार्थियों को गंभीर होना होगा शिक्षा को लेकर के। मन का भटकाव आपको कमजोर कर रहा है, हालांकि फिर भी कहीं कोई परीक्षा, कोई प्रतियोगी परीक्षा या कोई इंटरव्यू इत्यादि है, सफलता मिलेगी। जो लोग माइग्रेन के रोगी हैं वो थोड़े परेशान होंगे, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। और आज प्रातःकाल ही तुलसी जी के पास घी का दिया जला दीजिएगा, इससे आपको फायदा मिलेगा। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज काला है। निवेश अवश्य करिए। और सिंह की बात कर ली जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके दसम भाव में, बढ़िया है दिन। खुद के नक्षत्र में, रोहिणी नक्षत्र में चंद्रमा पूरे दिन को अच्छा बनाए हुए हैं। यूं समझ लीजिए कि उत्साह तो जैसे आज आपका चरम पर रहने वाला है। इनकम बढ़ाने के नए नए स्रोत आप ढूंढेंगे और अपनी कार्यक्षमता को भी बढ़ाने के प्रयत्न में आज आप लगे रहेंगे। आज आपको आपके परिवार का जहां सहयोग मिलता दिखाई पड़ रहा है, वहीं किसी पुराने मित्र की मदद से आपका कोई बड़ा, कोई खास काम होने वाला है, खास काम में आपको सफलता मिलेगी।
पारिवारिक कोई मसला है जिस पर स्थायी निर्णय लेना था, आप कोई फैसला लेना था, आज ले सकते हैं। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात या बातचीत या पुराने दोस्त की मदद से काम होगा। आज जो भी जरूरी आपके काम है, जो भी बड़े प्लान हैं, उनका निपटारा आज ही आपको करना होगा। कार्यस्थल पर कोई बड़ी जिम्मेवारी मिलने वाली है। सरकारी नौकरी कर रहे लोगों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है और व्यापारियों के लिए भी अति श्रेष्ठ है दिन। किसी भी तरह का निवेश किया जा सकता है, लाभ रहेगा, परंतु किसी से कोई बड़ा वादा बिना सोचे समझे मत करिएगा। जीवन साथी के साथ संबंध में मधुरता और प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया। विद्यार्थियों के लिए सफलता प्रदायक है दिन। पढ़ाई में मन आपका लगेगा और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो आज का दिन आपके लिए बढ़िया है। स्वास्थ्य में कहीं कोई परेशानी नहीं, यानी स्वास्थ्य आपका बढ़िया रहने वाला है। परंतु परिवार के किसी सदस्य को लेकर के आज हो सकता है थोड़ी चिंता आपको सताए। प्रातःकाल कुत्ते को खाने के लिए कुछ दीजिए, अपने खाने में से ही थोड़ा सा निकाल करके दे दीजिएगा। लकी अंक आपके लिए आज छह, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश आप करिए। और बात कन्या की करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके भाग्यभाव में, बुधवार का दिन सौम्य दिन, भाग्यभाव में चंद्रमा खुद के नक्षत्र में, सो उम्मीद टूटने मत दीजिएगा। आत्मविश्वास पर बने रहिएगा और उत्साह बनाए रखिएगा। किसी भी तरह के जोखिम को लेने के लिए आप तैयार हैं। जहां भाग्य आपके साथ है वहीं सफलता आपके कदमों में। अपने बारे में जो भी महत्वपूर्ण निर्णय लेना है आज आप करिए। कार्यस्थल पर अगर आज के दिन को देखा जाए तो बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। धन लाभ के लिए अगर कोई योजना बना रहे हैं तो वो योजना सफल होने वाली है। सोचे हुए कार्यों को आज ही प्रारंभ करना चाहिए। व्यापार से संबंधित नए प्रस्ताव आज आपको प्राप्त होने वाले हैं और किसी भी तरह का निवेश आज आप कर सकते हैं। दूसरों के भरोसे आज नहीं चलना। दाम्पत्य जीवन में किसी भी तरह की गलतफहमी तभी उत्पन्न होगी जब दूसरों के द्वारा कही गई बातों को, सुनी सुनाई बातों पर आप विश्वास करेंगे। सो जीवन साथी से मिलकर के किसी भी तरह की गलतफहमी को सुलझाइए और प्यार का इजहार करने के लिए आज का दिन बढ़िया है। कन्या राशि के विद्यार्थियों के लिए बेहद सफलता प्रदायक है दिन। मेहनत से आप मत चूकिए, नतीजा आपके पक्ष में और स्वास्थ्य बेहद अच्छा। सावधानी, बाहर का भोजन बस नहीं करना। घर के आसपास कोई मंदिर है तो वहां जा, कोई भी मंदिर जाकर के आज घी का दिया जलाइए। लकी अंक आपके लिए आज दो, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। निवेश जैसा मैंने कहा आप करिए। और तुला की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आज अष्टम में है। अब देखा जाए तो ये चंद्रमा खुद के नक्षत्र में बुधवार का दिन और गजकेसरी योग का निर्माण गोचर कुंडली में हो रहा है। चंद्रमा अष्टम में है, सो जरा सोच समझ करके स्वास्थ्य में अगर परेशानी है तो सावधानी आवश्यक है। लापरवाही से स्वास्थ्य में परेशानी बढ़ेगी। पूर्व के जितने भी अधूरे काम हैं उन्हें पूरा करने के लिए आज जी तोड़ मेहनत करिए। आज किया गया प्रयत्न आपको श्रेष्ठ लाभ देगा, श्रेष्ठ परिणाम मिलेगा उसका। यात्रा कर सकते हैं सतर्कतापूर्वक। अपनी जिम्मेवारियों की को देखते हुए जिम्मेवारियों से मुंह मत मोड़िए, जिम्मेवारियों की अनदेखी मत करिए।
कहीं भी रहिए, चाहे वो घर की जिम्मेवारी हो, कार्यस्थल की जिम्मेवारी हो, उसकी अनदेखी मत करिए। कार्यस्थल पर हो सकता है आपको नीचा दिखाने की कोशिश की जाए, आपके कार्य पर उंगली उठाई जाए, किसी षड्यंत्र का शिकार आपको बनाया जाए, आपके साथ राजनीति हो। वैसे तो सठे साठ्यम समाचरित, जैसी स्थिति होगी वैसा निर्णय लीजिएगा, परंतु फिर भी आज जो काम मृदुता मृदुता से हो सकती है, मीठा बोल करके हो सकता है, वो बहस से नहीं। सो धैर्य से काम लीजिए। व्यापारियों को व्यापार में सामान्य लाभ रहने वाला है, परंतु कोई बड़ा फैसला आज आपको नहीं करना चाहिए। प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया, जीवन साथी से कोई उपहार या कोई खुशखबरी, और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बढ़िया। मौसमी बीमारियों से सतर्क और सावधान, खान पान का ध्यान रखते हुए आगे बढ़िए तो दिन और अच्छा होगा। आज अपने इष्ट देवता की आराधना करिए और उनसे प्रार्थना करिए आज के दिन को वो श्रेष्ठ बनाएं। निवेश आप ना करें। लकी अंक आपके लिए आज सात और लकी कलर क्रीम है। वृश्चिक के लिए देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से सप्तम भाव में है, बुधवार का दिन, और चंद्रमा खुद के नक्षत्र में। आज आप भी सबके साथ बेहद सरल और सौम्य व्यवहार करने वाले हैं। यूं समझ लीजिए सबको आज आप चकित करने वाले हैं। कार्यक्षेत्र में उन्नति के अवसर दिखाई पड़ रहे हैं। कोई बड़ा कार्य आपको मिलने वाला है, ऐसा कार्य जिसमें आपके हाथ बड़ा फायदा होगा। करियर में भी कुछ बड़े फैसले आपको लेने पड़ सकते हैं। यह उत्तम समय है, लीजिए। विशेषकर व्यापारियों के लिए आज का दिन उत्तम है। व्यापार से संबंधित कोई बड़ा निर्णय लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। भाग्य आपके साथ है। नई नौकरी से संबंधित कोई जानकारी आपको मिलेगी और हो सकता है नई नौकरी के क्षेत्र के लिए प्रयत्नशील हैं तो आपका काम बनेगा। सामाजिक स्तर पर भी आज आपका मान सम्मान बढ़ने वाला है। व्यापारियों के लिए तो कहना ही नहीं, मैं फिर दोहरा देता हूं, व्यापार में आज बहुत बढ़िया है दिन। कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं तो जरूर शुरू करिए, पुराने कार्यों को खत्म करना भी आवश्यक है। कोई बड़ी खरीदारी आज आपको बिना विचारे नहीं करना चाहिए या कहीं बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो जरा सावधान होइए। जीवन साथी से सहयोग, प्रेमी से प्रेम और विद्यार्थियों को अधिक मेहनत करने के बाद सफलता। लेकिन आप अधिक मेहनत और विद्यार्थियों के लिए तो मेहनत ही सब कुछ होता है, सो मेहनत करिए, सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य बढ़िया रहने वाला है, बाकी कहीं कोई दिक्कत नहीं है। आज तुलसी जी के सम्मुख घी का दिया जला लीजिएगा, इसी से आपका काम बन जाएगा। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है। निवेश भी आप सावधान होकर के वैसे कर सकते हैं। धनु की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके षष्ठ में, बुधवार का दिन, और आज चंद्रमा खुद के नक्षत्र में आठ बजकर के चवालीस मिनट के बाद, तो एकाग्र रहिए। आपकी एकाग्रता ही आपका सबसे बड़ा हथियार है। जो भी बोलिए सोच समझ करके बोलिए।
गोचर कुंडली में चंद्रमा खुद के नक्षत्र में है, सो सोच समझ करके बोलने से किसी भी तरह की उलझन हो वो सुलझ जाएगी। किसी भी तरह की उलझन में फंसने से बच जाएंगे। सरकारी नौकरी में अगर आप हैं तो सतर्कता बेहद आवश्यक है। भविष्य को लेकर के योजना तैयार करिए, इस मामले में दिन बढ़िया है, परंतु कोई नया कार्य प्रारंभ आज नहीं करना, योजना तैयार करिए। नौकरी पेशा लोग आज कार्यस्थल पर अधिकारियों से परेशान रहेंगे। हो सकता है कोई ना कोई षड्यंत्र आपके खिलाफ हो, परंतु आज आपको, जैसा मैंने कहा कि आपका हथियार आपकी एकाग्रता है, आपकी गंभीरता है। गंभीर रहिए, पता भी चल जाए कौन क्या कर रहा है, चुप रहिए, सबसे मिलजुल करके रहिए। व्यापारी हैं, थोड़ी परेशानी होगी, हो सकता है कुछ कानूनी परेशानी हो, प्रशासन की तरफ से हो, सावधान रहिएगा। किसी को उधार मत दीजिएगा। आज धनु राशि के जातकों को उधार नहीं देना, व्यर्थ के व्यय से बचना है और वाहन चलाते समय तनिक भी लापरवाही नहीं होनी चाहिए। चोट चपेट की घटना दिखाई पड़ रही है। अगर आपको मौसमी बीमारियां जैसे अस्थमा इत्यादि की शिकायतें रहती हैं तो आज बेहद सतर्क रहिएगा और प्यार का इजहार आज आप मत करिएगा। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य है। जीवन साथी के साथ समय व्यतीत करिए। घूमने का तो समय परिस्थिति नहीं है, पर फिर भी कहीं बाहर अगर जाना चाहते हैं, कुछ खरीदारी इत्यादि करने तो जा सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए सामान्य रहने वाला है दिन। मेहनत थोड़ी ज्यादा करने के बाद ही आपको सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य में सावधानी बेहद जरूरी है। कोई पुराना रोग आज आपको परेशान कर सकता है। आज केसर का तिलक अपने माथे पर लगाइएगा। लकी अंक आपके लिए नौ, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। निवेश आप ना करें। मकर राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज पंचम में, चंद्रमा खुद के नक्षत्र में, सौम्य दिन बुधवार का दिन। दिन ठीक है, परंतु कहीं ना कहीं कोई चिंता आज आपको सताए सताती रहेगी। सुनी सुनाई बात पर विश्वास मत करिएगा और जो भी फैसला लेना है बेहद सोच समझ करके लीजिएगा। करियर में बदलाव के बारे में सोच रहे हैं तो योग बन रहा है, परंतु बिना विचारे कदम मत उठाइए। नौकरी में बदलाव करना चाहते हैं या अपने काम के शिफ्ट में चेंजिंग कराना चाहते हैं तो कदम आगे बढ़ा सकते हैं, परंतु विचार करके। जो होगा सब आपके हित में होगा। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार से संबंधित नई संभावनाएं तलाशने के लिए आज का दिन, आज का समय बेहद अनुकूल है। किसी भी तरह के निवेश से पहले आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए, तभी निवेश करिए। नौकरी पेशा लोगों को कोई ना कोई खुशखबरी मिलेगी। व्यापारी हैं तो व्यापार से संबंधित कंफ्यूजन आज आपको परेशान करेगा। संशय की स्थिति में अपने व्यापारिक पार्टनर से आपको बातचीत करनी चाहिए, संशय दूर होगा और भावनाओं में आकर के किसी से कोई वादा नहीं करना चाहिए। प्रेमियों को जरा सावधान रहना चाहिए। ऐसी कोई बात पता चल सकती है जिससे प्रेम के क्षेत्र में तनाव उत्पन्न हो। दाम्पत्य जीवन तो वैसे सुखद रहेगा, जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा और जरूरत पड़ने पर मित्र से आपको मदद मिलेगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी हो सकती है, विशेषकर वो लोग जो मधुमेह और ब्लड प्रेशर के रोगी हैं, उन्हें सावधानी जरूरी है। विशेष रूप से आज किसी अनाथालय में या किसी जरूरतमंद बच्चे की मदद आप करिए। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर बादामी। वैसे मदद के रूप में वस्त्र देना श्रेष्ठ रहेगा। कुंभ की बात कर ली जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके चतुर्थ में, बुधवार का दिन और चंद्रमा खुद के नक्षत्र में, सो सबके साथ, परिवार में छोटा हो या बड़ा, मनुष्य तो छोड़िए पशुओं से भी आज सहानुभूति रखिएगा, तभी दिन अच्छा होगा। धन से जुड़ा अगर कोई महत्वपूर्ण मसला है तो या कोई मामला है तो वो तय हो जाएगा, मसला हल हो जाएगा। अगर चाहत प्रशंसा पाने की है, सम्मान प्राप्त करने की है, तो आपको भी सबके साथ ऐसा व्यवहार करना होगा, सबको आप प्रशंसित करिए, सबको प्रशंसा दीजिए। आप जब दूसरों की प्रशंसा करेंगे तो आपकी स्वयं प्रशंसा होगी। कार्यस्थल पर आपको कुछ मामलों में धैर्य बनाए रखना होगा। और कोई उलझन है, कोई उलझा हुआ मसला है तो इसी उलझे हुए मसले के कारण कार्यक्षेत्र में कार्य में दिक्कत आएगी। घबराना नहीं है, जरूरत पड़ने पर आपको सहयोग मिल जाएगा, उच्चाधिकारियों से, जो साथ के लोग हैं उनसे आपको सहयोग मिलेगा। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार में लाभ की स्थिति है, परंतु व्यापार में कोई भी फैसला बिना विचारे जल्दबाजी में, वैसे तो मैं सलाह दूंगा आज कोई भी बड़ा फैसला न करिए। पारिवारिक संबंध को ठीक बनाए रखना है, प्रेम संबंध में मधुरता बनाए रखने की कोशिश करनी है, आपको सफलता मिलेगी। और विद्यार्थियों को कड़ी मेहनत से चूकना नहीं चाहिए, सफलता मिलेगी। और स्वास्थ्य को लेकर के जरा सावधान रहिएगा, क्योंकि सीने में जलन या सीने में दर्द की शिकायत होगी। आज हनुमान जी की शरण में आइए, हनुमान चालीसा का पाठ करिए। लकी अंक आपके लिए छह, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है। निवेश आप रहने दीजिएगा। मीन की बात कर ली जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके पराक्रम भाव में बुधवार का दिन और ये चंद्रमा आपकी राशि से तृतीय में है, खुद के नक्षत्र में, सो परेशानियों को कम नहीं खत्म करेंगे, बस प्रयत्न करना होगा। किसी नए कार्य की शुरुआत करने की सोच रहे हैं तो करिए। आज जरूरत पड़ने पर दोस्तों से, भाइयों से आपको सहयोग भी मिलेगा। कार्यस्थल पर भी दिन बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। आज आपका व्यक्तित्व भी कुछ खिला खिला रहेगा। अपने पुरुषार्थ से आप सभी कार्य तो करेंगे ही, सबके तारीफ के हकदार भी होंगे। यानी यूं समझ लीजिए कि आकर्षण का केंद्र कार्यस्थल पर रहने वाले हैं। मेहनत का पूरा पूरा लाभ मिलेगा। जहां धन लाभ के योग बन रहे हैं वहीं व्यापारियों के लिए भी दिन ठीक है। मेहनत, भागदौड़ आज थोड़ी ज्यादा रहेगी, इससे आप पीछे मत हटिएगा क्योंकि इसी से लाभ होने वाला है। और पार्टनरशिप में अगर आप काम करते हैं तो जबरदस्त लाभ की संभावना है। किसी भी तरह के पैसे का भुगतान इत्यादि करना है तो अपने पार्टनर को साथ रखिएगा, आपसे लापरवाही होगी। जीवन साथी का ख्याल रखिए, अगर कोई मतभेद हो गया है, कोई गलतफहमी हो गई है, उस उन्हें दूर करने के लिए जीवन साथी को मनाने का प्रयत्न करिए। आपके सभी कार्य आज पूर्ण होंगे, जरूरत पड़ने पर सहयोग मिलेगा। तो नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बढ़िया, व्यापारियों के लिए दिन बढ़िया, विद्यार्थियों के लिए दिन सामान्य है। आज पढ़ाई तो नहीं होगी, लेकिन पढ़ाई के अलावा बहुत सारी चीजें आप करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में जोड़ों में दर्द थी तो ये शिकायत बढ़ेगी।
आज गणेश जी की आराधना करिए और ओम गंगणपतये नमः इस मंत्र का 108 बार प्रातःकाल ही जप कर लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए 8 और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश आप करें। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।